क्रांतिकारी जोहार साथियों, उलगुलान जिंदाबाद। मैं आपका भाई जय सिंह जोड़िया, ग्राम पंचायत दरोबड़िया से, राजस्थान के बांसवाड़ा ज़िले की कुशलगढ़ तहसील के एमपी बॉर्डर पर नवगठित पंचायत दरोबड़िया। और 2022-23 मोहनलाल सुखाड़िया विश्वविद्यालय के सामाजिक विज्ञान एवं मानविकी महाविद्यालय का महासचिव प्रत्याशी भी रह चुका हूँ। तो ये छोटा सा परिचय है मेरा। और वैसे बहुत लंबा अरसा हो गया है सोशल मीडिया पे अब आना कम हो गए हैं, थोड़ी सी दूरियाँ बना ली है कुछ स्वास्थ्य कारणों की वजह से और कुछ प्रतियोगी परीक्षाओं की व्यस्तता की वजह से भी। और अभी भी स्वास्थ्य मेरा इतना परफेक्ट नहीं है, थोड़ी सी खांसी वगैरह है, आपको बोलने में मेरी आवाज़ में थोड़ी सी पता चल रहा होगा। वैसे घर पे हूँ मैं अभी, थोड़ा सा डिस्टर्बेंस भी हो सकता है, इसलिए <clears throat> ये <clears throat> वीडियो बनाने के पीछे बहुत ज़्यादा एक ज्वलंत मुद्दा है, क्योंकि वैसे अभी मैं कोशिश कर रहा था कि छुप रह करके थोड़ा सा अपनी तैयारियों पे ध्यान दिया जाए, लेकिन अभी जो <clears throat> दौर है वो थोड़ा कुछ ज्वलंत मुद्दों के समाधान का दौर भी है, और वो विशेष रूप से किसानों के मुद्दा, किसानों का जो खाद बीज वाला मुद्दा अक्सर आपने सोशल मीडिया में देखा होगा, कई जगह कालाबाजारी हो रही थी और उसी से संबंधित जो लैंप्स व्यवस्था है, राज्य सरकार ने नाबार्ड और ऐसे कोऑपरेटिव बैंक्स के साथ समझौता करके नाबार्ड के सेक्शन 27 के तहत उन्नीस सौ इक्यासी में लैंप्स व्यवस्था को शुरू किया। और लैंप्स का हम फुल फॉर्म देखें तो इसका है large size adivasi area multipurpose society, जिसका स्पष्ट अर्थ है कि बड़े क्षेत्र पे, बड़े पैमाने पे आदिवासी क्षेत्रों में बहुउद्देशीय जो समितियां हैं वो कैसे कार्य करेगी, वो क्या सुविधा उन ट्राइबल एरिया के जो किसान वर्ग है उन लोगों को क्या सुविधा मुहैया कराएगी, इसके उद्देश्यों को लेकर के ये लैंप्स व्यवस्था चलती है और विशेषकर ट्राइबल एरिया में चलती है। और अभी जो दौर है वो <coughs> इसी लैंप्स व्यवस्था के चुनाव का दौर है, और इस चुनाव के दौर को मैं उन किसानों के खाद बीज की जो समस्या है उसको एक समाधान के रूप में देखता हूँ। और हम सबको ये बात समझनी भी चाहिए, ये है समाधान भी है। क्योंकि यदि लैम्प्स व्यवस्था में लैम्प्स अध्यक्ष सही व्यक्ति अगर बैठता है तो वो पाँच वर्ष तक आपके लैम्प्स में जो ऋण मुक्त ब्याज से लेकर के खाद, बीज, कीटनाशक और जो भी कृषि में सहायक जो सामग्री उपयोग होती है, वो रियायती दर पे आपको समिति, सोसाइटी आपको प्रोवाइड कराती है। उन सारी सुविधाओं को पाँच साल तक आपको कौन व्यक्ति मुहैया कराएगा? ये लैम्प्स अध्यक्ष के अधिकार क्षेत्र के अंतर्गत आता है कि वो किस तरीके से काम करके समिति के माध्यम से किसानों की जो कृषि कार्यों में सहायता है वो कैसे करेगा। साथियों, पहले तो मैं आपसे निवेदन करना चाहूँगा कि ये वीडियो जो है, ये आपके पास जो भी सोशल मीडिया है, जहाँ पर भी आप शेयर कर सकते हो, शेयर कीजिए। ये सिर्फ हम हमारे लैम्प्स की बात नहीं कर रहे हैं, राजस्थान के उन तमाम लैम्प्स क्षेत्रों की बात कर रहे हैं जहाँ पर इस प्रकार की जो अनैतिक तरीके से लोग कुंडली मार के उसमें राजनीतिकरण, उस लैम्प्स व्यवस्था पर भी राजनीतिकरण करके कुंडली मार के बैठ के अपन उस किसानों के जो सहायता के लिए जो बजट आता है उसकी मलाई चाट जाते हैं कुछ चुनिंदा लोग पार्टियों के। ये लैम्प्स क्या है, इस लैम्प्स का उद्देश्य क्या है, ये बात मैं पूर्व में बता चुका हूँ। लेकिन इस लैम्प्स के चुनाव में वे सारे <coughs> कृषक बंधु जुड़े हुए हैं, जो समितियाँ जिन्होंने ब्याज लोन पर ले रखा है, वे वोटर्स के रूप में सिलेक्टेड है। वही लोग वोट करेंगे, अपना वार्ड चुनेंगे और वही वार्ड मिल करके लैम्प्स अध्यक्ष चुनेंगे। तो <coughs> मैं आपको थोड़ा सा ये बात बताना चाहता हूँ कि ये जो खाद बीज की समस्या है बुआई के दौर में, आप किसान लोग जिस तरीके से दर दर की ठोकरें खाते हैं, मिन्नतें करते हैं, उसके ऊपर मैंने एक, मैंने क्या अनुभव किया उसको मैंने शब्दों में उतारने के लिए एक छोटी सी कविता लिखी। पहले मैं वो कविता पढ़ूंगा, उसके बाद हम आज वर्तमान की स्थिति क्या है और चुनाव में हमें क्या करना चाहिए, उसका समाधान क्या है, उसके बारे में हम बात करेंगे। तो <coughs> कविता ऐसी है, मैं चुप रहने का अथक प्रयास कर रहा हूँ, मैं चुप रहने का अथक प्रयास कर रहा हूँ, लेकिन मुझे बोलने के लिए मजबूर कर रहा है किसानों का वो बिलखता चेहरा, लेकिन मुझे बोलने के लिए मजबूर कर रहा है किसानों का वो बिलखता चेहरा और बुआई का वो दौर।
मुझे मजबूर कर रहा है किसानों का वो बुलकता हुआ चेहरा और बुआई का दौर। जनाब बताओ मैं कैसे चुप रहूँ, जनाब बताओ मैं कैसे चुप रहूँ। मुझे विवश कर रहा है, मुझे विवश कर रहे हैं किसानों के वो झुर्रियों युक्त मिन्नतें करते हाथ। मुझे विवश कर रहे हैं किसानों के वो झुर्रियों युक्त मिन्नतें करते हाथ। फिर बताओ मैं कैसे चुप रहूँ, फिर बताओ मैं कैसे चुप रहूँ। मुझे मजबूर कर रहे हैं वे फटे पुराने जूते, मुझे मजबूर कर रहे हैं वे फटे पुराने जूते और खाद बीज के लिए दर दर की ठोकरें खाते वो नंगे पैर, और खाद बीज के लिए दर दर की ठोकरें खाते नंगे पैर। हुजूर बताइए मैं चुप रहूँ या तुम भी कुछ बोलोगे? हुजूर बताइए मैं कैसे चुप रहूँ, हुजूर बताइए मैं चुप रहूँ या तुम भी कुछ बोलोगे? धन्यवाद। ये छोटी सी मेरी एक आशु कवि के रूप में मैंने छोटा सा जो महसूस किया अनुभव, वो शब्दों के माध्यम से कागज़ पे उतारा। अब <coughs> बात करते हैं अपन अभी वर्तमान लैम्प्सों की जो हालात है वो बहुत ही बद से बदतर है, क्योंकि <coughs> लैम्प्सों पे बहुत सारे लोग लंबे समय से पार्टियों के अपने अपने अध्यक्ष बना करके कुंडली मार के बिठा रखे थे और उन पार्टी के प्यादों का उद्देश्य ही यही होता है कि कुर्सी को येन केन प्रकारेण कुर्सी को प्राप्त कर लिया जाए। लेकिन साथियों, ये विचार करने जैसी बात है कि लैम्प्स जैसी स्थानीय स्वशासन का जो महकमा है, पंचायती राज स्तर जो त्रिव्यवस्था ग्रामीणों का जो स्थानीय स्वशासन है उसी से संबंधित है, लेकिन इसमें भी ये लोग राजनीति करने के लिए, राजनीतिक उद्देश्यों के लिए अपने प्यादों को औने पौने दाम में किसानों के हित के लिए जो खाद बीज पेस्टिसाइड्स और जो भी साधन आते हैं वो औने पौने दाम में अपने कुछ चुनिंदा प्यादों को देने के लिए ये लोग लैम्प्स के अध्यक्ष बनाने की जुगत में रहते हैं। और आनन फानन में आकर के ये लोग, जो लोग लैम्प्स का अर्थ नहीं जानते, ऐसे भोले भाले अशिक्षित कृषक किसान जो समिति में जुड़े हुए हैं, उनको लोभ लालच देख करके या फिर थोड़े बहुत पढ़े लिखे लोग हैं उनका ब्रेन वॉश करके उनको वार्डों में पार्टी के हिसाब से उनको चुनाव लड़ने के लिए खड़ा कर दिया जाता। और वे बेचारे इस उम्मीद में, किसान क्या उम्मीद करता है कि उसको पाँच वर्ष तक जो लैम्प्स में जो सुविधाएँ आए वो अच्छे से मिले, इसी उम्मीद में वे लोग उन पर भरोसा कर लेते हैं और उनका साथ देते हैं। और फिर ये खेल कुछ जगह लोग बड़ी साजिशन तरीके से लोगों को लोभ लालच दे करके या फिर किसी का फॉर्म रिजेक्ट करवा के कुछ लोगों को पार्टी में प्रमोशन दिलाने के लिए, खुद का पार्टियों में प्रमोशन कराने के लिए लोकतांत्रिक प्रक्रिया जो है चुनाव, उसकी हत्या करते हैं और फिर खूब नारे लगाते हैं कि हम निर्विरोध जीत गए। जब मैदान में आते तो पता चलता कि आप जीते हैं या हारे हैं। इस तरीके से धोखेबाजी से किसी व्यक्ति का फॉर्म रिजेक्ट करवा के किसी व्यक्ति को पार्टी में प्रमोशन दिला सकते हो, लेकिन हमारी निगाहों में उसकी जो इज्जत है वो मिट्टी में मिल गई है। उन लोगों की इज्जत हमारे लिए मिट्टी के ढेले बराबर है। वो भले इस बात का जपनाम करते रहें कि हम निर्विरोध है, हम ऐसे हैं, लेकिन हम जानते हैं आप कैसे शातिर लोग हैं, इसलिए इतने ज़्यादा खुश भी ना हों जो खुद को ऐसा मान रहे हैं। लेकिन <clears throat> मैं आप सभी किसान बंधुओं से, बड़े बुज़ुर्गों से, आपसे ये सवाल खड़ा करता हूँ। आप जब खाद बीज के लिए दर दर की ठोकरें खा रहे होते हैं, आप जब मिन्नतें कर रहे होते हैं खाद के भाव के ऊपर, खाद के दाम के ऊपर, तब क्या ये पार्टी के लोग आपका साथ देने के लिए आते हैं? आपके हित के लिए, आपको खाद बीज प्रदान कराने के लिए आते हैं? क्या समिति में ये निरंतर रूप से आपके लिए मुस्तैदी से खड़े रहते हैं? इसका उत्तर है कोई भी नहीं रहता। चुनाव के बाद कोई भी व्यक्ति, कोई भी व्यक्ति नज़र नहीं आता है और आप किसान लोग पाँच साल के लिए फिर उसी आर्थिक बोझ तले दबते रहते, उसी आर्थिक गर्त में चले जाते हैं। तो साथियों, ये जो सवाल है, ये आप उन प्रचार करने वाले पार्टी के प्यादे लोग जो हैं वे आपके पास आते हैं तो उनसे पूछिए कि जब हम संघर्ष करते हैं, जब युवा लोग हमारे साथ में हमारे लिए संघर्ष करते हैं, तब आप कहाँ होते हैं? इस तरीके से प्रश्न कीजिए। और <coughs> कुछ लोगों ने ऐसी मानसिकता सेट की है, जब हम किसानों के हित के लिए खाद बीज के लिए लड़ते हैं तो जो लुटेरे लोग हैं वो हमारे भोले वाले लोगों का ब्रेन वॉश करके हमारे ही खिलाफ उनको खड़ा कर देते हैं। कहते हैं ये लोग नहीं चाहते आपको खाद मिले, इनकी वजह से आपको खाद नहीं मिल रहा, जबकि वे दोगुने दामों में का लूट रहे हैं और कहीं कालाबाजारी कर रहे हैं। तो इस तरीके से हमारे भोले भाले लोगों को हमारे खिलाफ खड़ा कर दिया जाता है और वे वो बेचारे इतना कहाँ तर्क वितर्क करते हैं। उनको कारण यही लगता है कि इनकी वजह से बंद हुआ, लेकिन इस समस्या की जड़ कहाँ है ये जानने की वे लोग कोशिश नहीं करते, क्योंकि वो व्यस्त है, शिक्षा नहीं है, तर्क वितर्क नहीं करते। इसलिए आप सभी लोगों से मैं आग्रह करता हूँ, इस लैम्प्स व्यवस्था के चुनाव में जितना हो सके बढ़ चढ़ के हिस्सा लीजिए और सही आदमी को लैम्प्स अध्यक्ष बनाने तक डटे रहिए। भले हो सकता है कुछ साथियों से माफ़ी चाहूँगा, मैं खुद भी ज़्यादा समय नहीं दे पाया हूँ, लेकिन नामांकन के दिन मैंने टाइम दिया था और अभी भी मेरे से जो हो बनता है वो मैं कोशिश कर रहा हूँ, जो मिल जाता है उनको कन्विंस भी करता हूँ। तो इस तरीके से अगर आपके पास समय है तो उसका सदुपयोग करते हुए लैम्प्स व्यवस्था में आप हिस्सा लीजिए और उसमें सही व्यक्ति चुनने की अपना, चुनने में अपना योगदान दीजिए, ताकि बाद में इन किसानों को, इन लाचार लोगों को ऐसी समस्याओं का सामना नहीं करना पड़े। रही बात <coughs> जो कुछ लोग बहुत ही वेल एजुकेटेड है, बहुत अच्छी शिक्षा जिन्होंने प्राप्त कर रखी है, ऐसे लोग भी पार्टी के पक्के वाले प्यादे बने हुए हैं। तो उनसे मैं यही निवेदन करना चाहूँगा कि जनाब, इस स्तर की व्यवस्था में भी यदि आप पार्टी का व्यक्ति चुनने की कोशिश करते हैं तो आप ये बात याद रखिएगा कि आप अपने ही किसान भाइयों को गुलामी में और आर्थिक बोझ के तले धकेल रहे हैं। क्योंकि जो लोग पार्टी के माध्यम से जिन जिन को पैसा, धन, पावर बल जो भी इनको मिल जाता है, वे उन लोगों को समर्थन करेंगे और वही लोग कुंडली मार के बैठ जाएँगे तो किसानों को वो कैसे सुविधाएँ देंगे? वो फिर अपना धंधा सेट कर लेंगे। कुछ चुनिंदा लोगों को ही जो इतनी भी सुविधाएँ आती है, वस्तुएँ आती है, वो औने पौने दामों में बेच देंगे। और फिर जो बहुसंख्यक लोग हैं, जो किसान वर्ग है, जो गाँव में रहता है, जो पंचायत तक पैदल पैदल जाता है, रबड़ के आता है, घूम फिर के आता है, उन लोगों को वे सुविधा कैसे मिलेगी बताइए आप। तो ये बात समझिए आप, थोड़ा सा पार्टी के डंडे झंडे एजेंडे को साइड में करके इस वास्तविक मुद्दे को, यदि वास्तव में थोड़ी सी भी समाज के प्रति आपका जज्बा है, आपकी आत्मा आपको यदि कहती है कि आप थोड़ा सा काम अच्छा भी करेंगे, तो थोड़ा सा इसके ऊपर विचार विमर्श कीजिए वक्त निकाल के, क्योंकि हमें पता है कौन-कौन व्यक्ति क्या कर रहे हैं, हम सबको ऑब्जर्व कर रहे हैं। हम हमारी, हमारे से जितना बनता है, हमारी जितनी योग्यता है, हम उतनी कोशिश करते हैं, हम उस नैतिकता के आधार पे बोलने की कोशिश करते हैं, लड़ने की कोशिश करते हैं, लेकिन जो गद्दारी कर रहा है, जो समाज को गर्त में ले जाने का अथक प्रयास कर रहा है, उनके चेहरे भी हमारे दिमाग में है और उन लोगों का भी इतिहास लिखा जाएगा। और हम लिखेंगे उन लोगों का इतिहास कि जब हम लड़ रहे थे, जब हम समाज का पुनर्जागरण करने का जो दौर चल रहा था उसमें हम लड़ रहे थे, तब कुछ अच्छे खासे पढ़े लिखे लोग कुछ क्षणिक लालचों की वजह से, अपने स्वार्थ की वजह से, अपने राजनीतिक व्यक्तित्व की जो छवि है वो चमकाने के लिए निरंतर समाज का सौदा कर रहे थे। ये बात हमें याद रहेगी। तो इसलिए आप लोगों से भी अगर अभी भी थोड़ा सा भी आपको लगता है कि वक्त है बदलने का, पुनर्जागरण का दौर ऐसा आपको लगता है, तो हमारा साथ दीजिए, हिस्सा बनिए। आइए हम मिल के लड़ेंगे और जितनी भी चीज़ें गलत होगी हम बेबाकी से उसकी मुखालफत करेंगे, उसका विरोध करेंगे। और हमारे लैम्प्स क्षेत्र की बात करूँ मैं तो हमारे लैम्प्स में लगभग चार पंचायत आती है, महुड़ा, वरसाला, बड़ी सरवा और दरोबड़िया पंचायत। तो इसमें व्यस्तता के चलते हम हमारे कैंडिडेट तो नहीं उतार पाए। और रही बात ये विशेषकर किसानों का समिति है तो इसमें ज़्यादातर बुज़ुर्ग वर्ग के लोग हैं और उनके ही नाम है इसमें, तो ज़्यादातर वही लोग हैं इसमें, तो हम ज़्यादा कैंडिडेट नहीं उतार पाए। इनमें हमारे इस लैम्प्स चुनाव में हमने हमारे दो कैंडिडेट उतारे हैं। वार्ड नंबर दो से है लक्ष्मण राजंग, जिनका चुनाव चिन्ह है किताब। किताब चुनाव चिन्ह मिलना भी एक संयोग है। वे सत्य की लड़ाई के लिए किताब की कितनी आवश्यकता होती है, कितना महत्व होता है, ये एक पढ़ने वाला व्यक्ति समझ सकता है। तो याद रखिएगा, वार्ड नंबर दो से लक्ष्मण सिंह राजंग, किताब इनका चुनाव चिन्ह है, ज़रूर इनको वोट कीजिए। ये आपके हित के लिए पाँच साल तक मुस्तैदी से लड़ेंगे, ऐसी हमें आशा है। आशा ही नहीं, हमें विश्वास भी है, क्योंकि हमें हमारे जो कैंडिडेट है उनके ऊपर भरोसा है। हम निरंतर विचार विमर्श करते हैं उनके साथ कि वास्तव में हमें कहाँ काम करने की ज़रूरत है। और दूसरा जो कैंडिडेट है हमारा वार्ड नंबर नौ से है, ईश्वरलाल भीमा, जिनका चुनाव चिन्ह का निशान है ब्रुश, अंग्रेजी में जिसको ब्रश कहते हैं। देखिए साथियों, मेरा स्वास्थ्य भी इतना साथ नहीं दे रहा है, लगातार मुझे खांसी आने जैसी भी स्थिति बन रही है, तो यही आग्रह है। और एक आध बात और भी है, जो कुछ लोगों का नाम जो खारिज हुआ है वो गलत तरीके से खारिज हुआ है। अगर इसमें स्पष्ट भी किया गया था कि आठवीं पास व्यक्ति इसमें न्यूनतम योग्यता रखी थी, लेकिन कुछ लोग शपथ पत्र लगा के भी फॉर्म अप्लाई किए हैं। तो हम इतनी बात तो समझ ही सकते हैं कि आठवीं पास व्यक्ति से या फिर उससे कम पढ़े लिखे व्यक्ति से ज़ाहिर सी बात है कुछ फॉर्म भरने में कुछ गलती हो सकती है। ह्यूमन एररिंग है, इसमें कोई दो राय नहीं। अभी अभी हम देख रहे थे माननीय मुख्यमंत्री से जिसे भी अभी गलती हो गई थी, बजट जो पढ़ रहे थे वो पुराना बजट पढ़ दिया। तो ये स्वाभाविक है, मानव स्वभाव है, गलती कभी हो जाती है, लेकिन इतना बड़ा मुद्दा बना के उनका नाम ही रिजेक्ट कर देना ये गलत है, ये साजिश है, ये षड्यंत्र है, धोखा है। तो ठीक है साथियों, ये वीडियो आपके जहाँ तक हो सके उपयोगी आपको जितना लगे उतना शेयर कीजिए। धन्यवाद। जोहार, उलगुलान जिंदाबाद।
सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और बेल आइकन को दबाइए हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।